हेलो बच्चों, अब हम पाठ सोलह, सब्ज़ी ले लो सब्ज़ी के प्रश्नों पर चर्चा करते हैं और शुरू करेंगे हम पृष्ठ संख्या निन्यानवे से। पहला प्रश्न है, क्या तुम्हारे घर में किसी को सुबह बहुत जल्दी उठना पड़ता है? किस समय और किस काम के लिए? तो ये उत्तर आपके अपने हो सकते हैं। मैंने अपना उत्तर लिखा है कि मेरे घर में भैया को सुबह जल्दी उठना पड़ता है और वे पढ़ाई करने के लिए सुबह जल्दी उठते हैं। चलिए अब हम पृष्ठ संख्या सौ में दिए गए प्रश्नों की चर्चा करते हैं। प्रश्न है कि क्या तुमने सब्ज़ी वाले को सब्ज़ी में पानी का छिड़काव करते हुए देखा है? तो उत्तर हमने लिखा है कि हाँ, देखा है और सब्ज़ी वाले सब्जियों को ताज़ा रखने के लिए पानी का छिड़काव करते हैं। पृष्ठ में अगला प्रश्न है कि क्या तुमने कभी-कभी सूखी या सड़ी गली सब्ज़ी देखी है? कहाँ? तो उत्तर है कि अपने घर में तथा सब्ज़ी मंडी में। बच्चों, आप अपने घर पर भी देख सकते हैं कि जो सब्ज़ी घर पर आती है, यदि बहुत दिनों तक उसका इस्तेमाल ना हो तो वह या तो सूख जाती है या फिर सड़ जाती है। इसी पृष्ठ में अगला प्रश्न है कि तुम्हें कैसे पता चलता है कि सब्ज़ी खराब हो गई है? तो बच्चों, सब्जियों के आकार, रंग एवं गंध में परिवर्तन होता है और इसी परिवर्तन से पता चलता है कि सब्जियाँ खराब हो गई हैं। अगले प्रश्न में आप देख सकते हैं कि तीन घड़ियाँ दिखाई दे रही है। आपको क्या करना है कि नीचे घड़ियों में दिखाए गए समय पर आप और हेमलाल क्या-क्या कर रहे होते हैं, इसकी जानकारी लिखनी है। जैसा कि मैंने लिख दिया है, हेमलाल उस वक्त क्या-क्या करता है, आपको अपना आ, लिखना है कि आप उस वक्त क्या करते हैं। जैसे पहली घड़ी पे आप देखते हैं कि सुबह के साढ़े छः बज रहे हैं, तो उस वक्त हेमलाल क्या कर रहा था बच्चों? आपने पाठ में पढ़ा ना कि घर के सभी सदस्य उठ जाते हैं और बोरियों से और टोकरियों से पिछले दिन की सब्जियों को वो निकालते हैं ताकि हेमलाल के पिताजी उन्हीं बोरियों को लेकर, उन्हीं टोकरियों को लेकर मंडी जा सके और वहाँ से ताज़ी सब्जियाँ खरीद कर ला पाए। तो आप साढ़े छः बजे क्या करते हैं, यह आपको लिखना है। इसी प्रकार दूसरे घड़ी में आप देख सकते हैं कि दिन के दो बज रहे हैं, तो हेमलाल उस वक्त स्कूल से लौटता है। बच्चों, आप क्या करते हो दो बजे, वह आपको लिखना है। अब आप देखिए तीसरी घड़ी में रात्रि के ग्यारह बज रहे हैं। हमने पाठ में पढ़ा था कि हेमलाल पढ़ाई कर खाना खाकर सो जाता है। तो बच्चों, आप बताइए कि ग्यारह बजे रात्रि को आप क्या कर रहे होते हुए। अब हम पृष्ठ संख्या 101 पर आते हैं। अ, पहला प्रश्न इसमें पूछा गया है कि तुम्हारे घर में सब्जियाँ कहाँ से आती है। तो बच्चों, मैंने लिखा है कि मेरे घर में सब्जियाँ बाड़ी से और कुछ सब्जियाँ बाजार से आती है। इसी में दूसरा प्रश्न है कि तुम्हारे घर में सब्जियाँ कौन लाता है। मेरे घर में सब्जियाँ मेरे पिताजी और कभी-कभी मेरी माँ और मैं भी सब्जियाँ लाता हूँ।
अगला प्रश्न है कि जल्दी खराब होने वाले फल और सब्जियों का पता करना है और उनके नाम लिखने हैं। तो उत्तर मैंने लिखा है कि पालक, केला, फूलगोभी, टमाटर, बैगन, अंगूर, खीरा, ये जल्दी खराब हो जाते हैं। और पता है बच्चों ये जल्दी ख़राब क्यों होते हैं? क्योंकि इन फलों और सब्जियों में जल की मात्रा अत्यधिक होती है। अगला प्रश्न है कि कुछ दिन तक रखे जा सकने वाले फल और सब्जियों का पता करो और उनके नाम लिखो। तो मैंने उत्तर में लिखा है आलू, प्याज, सेब, चीकू, अदरक, अनानस, ये ऐसे फल और सब्जियाँ हैं जो जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। अगला प्रश्न आपको सोचकर लिखना है। प्रश्न है कि कौन-कौन से फल और सब्जियाँ हैं जो छूने में चिकनी लगती हैं, उनकी सूची बनानी है। मैंने कुछ के नाम लिखे हैं, आप इसमें कुछ और भी नाम ऐड कर सकते हैं। उत्तर है लौकी, खीरा, टमाटर, सेब, अंगूर। आपके घर में आने वाले फल और सब्जियों को आप छू कर पता कर सकते हैं कि वह चिकनी लगती है या खुरदरी। इसी प्रकार अगला प्रश्न पूछा गया कि कौन-कौन से फल और सब्जियाँ हैं जो छूने में खुरदुरी लगती है, सूची बनाओ। तो उत्तर मैंने लिखा है कि अदरक, करेला, अनानस, फूलगोभी छूने में खुरदुरी लगती हैं। बच्चों आप भी छूकर पता लगा सकते हैं। तो बच्चों पाठ में दिए गए लगभग सभी प्रश्नों के उत्तर हमने प्राप्त किए। पाठ के अंत में एक क्रियाकलाप यानी एक्टिविटी दी गई है, आप उसे जरूर करें। इसमें एक तालिका है और आपको इस तालिका को पूरा करना है। इस तालिका में कुछ फल और सब्जियों के नाम हैं, उन फल और सब्जियों के रंग को पता करना है और आप स्केल से या मेजरिंग टेप से उसकी लंबाई को आपका नाप कर लिखना है। मात्रा यानी वह सब्जी या फल का जो मात्रा दिया गया है कि आधा केजी है तो उसका दाम क्या होगा, केला अगर है तो एक दर्जन केला है तो उसका दाम क्या होगा, आलू है आधा केजी तो उसका दाम क्या होगा। इस तरह से इस तालिका को पूरा करना है। तो बच्चों आज हमने इस वीडियो में प्रश्न उत्तर देखा पाठ सोलह सब्जी ले लो सब्जी।